गाईज आप देख सती हैं मेरे पास आज नीविया मैं डालग स्पोर्ट रिडेक्शन फेस्वोस है और आज इस फेस्वोस के बारे मैं आपके सारी डाउट के लिए रखने वाला हूँ जैसे कि इस फेस्वोस को यूज करने से क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं और के सच में फेस्वोस आपके चेरे से दाग दबो की प्रोब्लम को ठीक कर पाएगा और आपके चेरे को गोरा बनाएगा और आपको इस फेस्वोस को कब और कैसी यूज करना चाहिए आज इस नीविया मैं डर्ग स्पोर्ट रिटेक्शन फेस्वोस के बारे में आपको complete information देने वाला हूँ, वीडिये गलाट सके जरूर देखिए तो चलो बिने टाइम इस्ट की वीडिये स्टाट करते हैं गाईस सबसे पहले में इस फेस्वोस के price की बात कर लेते हैं जिसे आपकी स्कीन काफी ज़्यदा फेर दिखेगी और आपकी स्कीन काफी ज़्यदा bright एंड glowing नजर आने लगीगी और साथ ये फेस्वोस एक इस स्कीन को deep cleanse करता है और स्कीन को healthy और glowing बनाए रखने में काफी ज़्यदा help करता है और ये face hose आपके चेरे से dark spot को भी reduce करने वाला है अगर आपके चेरे पे हलके फुल के दागदबू की problem है तो इस case में भी ये face hose आपके लिए काफी अच्छा होने वाला है क्योंकि इस face hose को regular use मिलेने से ये face hose चेरे से dark spot को भी बहुत तिच्छे से कम कर देता है लेकिन मैं आपको पहले ही बता दूआ आपको इस face hose को कम से कम डेर से 2 मेने तक regular use करना होगा तब ही आपको इस face hose का dark spot पे अच्छा ये लिट देखने को मिलेगा इस face hose को डेर से 2 मेने तक regular use करने के बाद आपको feel होगा कि आपके face से dark spot पहले से काफी कम हो चुके है साथ ये face hose के एक अच्छे बात ये भी है ये face hose open ports को tight करने के साथ साथ इसकीन से excessy oil को भी निकाल देता है जिसे इसकीन कुछ hours तक oil free भी रहती है और ये face hose इसकीन से केवल extra oil को ही remove करता है natural oil को remove नहीं करता है इसलिए इस face hose को use करने के बाद इसकीन में dryness भी नहीं आती है तो चलिए जब आपको इस face hose का texture भी दिखा देता हूँ देख लेते हैं कि इस face hose की इस तरह की texture के साथ में आता है आप देखते हैं ये face hose white color की creamy type texture के साथ में आता है और इस face hose की fragrance भी light light सी काफी refreshing होती है और जैसे हम इस face hose से face hose करते हैं तो इस face hose से face hose करने के बाद हमारी स्कीन ठंडी ठंडी फिल होने लगती है जिससे हम खुद को काफी fresh फिल करने लगते हैं और अब बात कर लेते हैं कि इस face hose को किस skin type को use करना चाहिए और कि इस face hose को ज़्यादा time तक use मिलेने से इस face hose के कुछ side effect पर देखने को मिल सकते हैं तो मैं आपको दादो कि इस face hose को oily skin type use कर सकते हैं चाहिए आपकी oily skin है, combination skin है या फिर dry skin है इस face hose को सभी skin type use कर सकते हैं बात कर इस face hose के side effect की इस face hose में कुछ भी ऐसे harmful chemical के use नहीं किया जाता है जैसे कि SLS, paraben, silicone जो कि आपकी skin को damage करें और अब बात कर लेते हैं कि आपको इस new warm and dark spot reduction face hose को कब और कैसी use करना चाहिए सबसे पहले आपने अपने face को normal water से hose कर लेना है और थोड़ी सी quantity में इस face hose को ले लेना है और इस face hose से एक से डेड़ मिन तक circular motion में अपने face की अच्छे से massage करनी है जिसे आपकी skin में जमा dirt pollution अच्छे से निकल जाए और फिर आपने अपने face को normal water से hose कर लेना है और इस face hose का better result पाने के लिए आपको इस face hose को everyday दो time use करना चाहिए एक बार सुबा और एक बार चाहिए आप college office या कहीं पर भी जाते हो वहाँ से आने के बाद आपने face को इस face hose से hose करना चाहिए अगर आप इस face hose को इसी तरीके से दिन में दो time use करते हो तो आपको इस face hose का काफी अच्छे जल देखने को मिल जाएगा तो यही था इस नीवय में डाग स्पोर्ट रिडेक्शन face hose का complete review गाइस वीडियो पसंदा आई तो वीडियो को लाइक और से रुखे दिजे पूर इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्साइब कर लिजे